तो अभी नेक्स्ट एग्जाम साइंस है, चलिए साइंस पे थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। बहुत ही क्लास टेन का साइंस, ये बुक है, बुक के अंदर से मैं दूंगा क्योंकि स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछेगा एग्जामिनर, तो इंग्लिश मीडियम वाले के लिए ये रहेगा, असामीस वाले के लिए नेक्स्ट वीडियो बनाया जाएगा। चलिए फर्स्ट चैप्टर पे आ जाइए, पेन एंड कॉपी लेके बैठना है, जो इम्पोर्टेंट है वो क्लिक करना है और जो नहीं चाहिए उसको छोड़ देना है। Chemical reaction and equation most important chapter यहाँ से बनता है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं कि एक्टिविटी वगैरह नहीं चाहिए, छोड़ देना है। डायरेक्ट बुक का जो टेक्सचुअल क्वेश्चन होता है, जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन होता है, उस पर बात करूँगा। पहला है why should magnesium ribbon be clean before the burning to air, most important question रहेगा, आपको पढ़ना है। Write the balance equation of the following chemical reaction, ये आपको एमसीक्यू में देगा, ऑप्शन बना के देगा, तो तीनों करना है। दो नंबर इंपॉर्टेंट रहा। तीन नंबर में है write a balance chemical equation with symbol for the following reaction, बस आपको सिंबल लिखना है, तो ये आप तीन नंबर भी रखिए, ठीक है। एक्स्ट्रा क्वेश्चन ये इसके ऊपर बहुत अच्छा सा क्वेश्चन पूछता है, डीकम्पोजिशन रिएक्शन क्या होता है, इसको आपको अब बारीकी से पढ़ना है, बस समझना है। और ये एमसीक्यू बनाएगा, ये उठा के दे देगा, ये उठा के देगा और बोलेगा ये कौन सा रिएक्शन है, और बुक का अंदर से देगा, इसे बाहर से उतना देता नहीं है। तो जो भी देता है आपके बुक के अंदर से ही देता है। यहाँ पे क्वेश्चन की बात करूँ तो यहाँ पे बस ये वाला एक्टिविटी को आपको देखना है, क्योंकि एक्टिविटी से वो लोग स्टेटमेंट बेस बनाता है। दो नंबर पे बात करूँ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन, ये क्या होता है, कैसे होता है, तो इसको आपको पढ़ना है। डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन किसे कहते हैं, what is the double displacement reaction, write some example, तो ये आपको पढ़ना है। ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन किसे कहते हैं, ये difference between the oxidation and reduction, ये क्वेश्चन आ चुका है, सो वेरी इंपॉर्टेंट। कोरेशन के ऊपर क्वेश्चन आया था, हम कोरेशन को कैसे रोक सकते हैं, और ये वाला भी आया था, तो ये वाला इतना इंपॉर्टेंट है, मोस्ट वीवीआई ये वाला पॉइंट है, इसको पूरे अच्छे बारीकी से पढ़ना है। नेक्स्ट बस टिक करना है, जो जो दे रहा हूँ यही है, अंदर से क्या पढ़ना है वही बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि वहीं से आता है। आप अगर देखेंगे जो मैं देता हूँ वो एग्जाम में आता है कि नहीं, आप ज़रूर मिला लीजिएगा। ये वाला एक नंबर चाहिए, दो नंबर चाहिए, तीन नंबर हमको बोला है जे ये वाला नहीं करने से भी होगा, आइडेंटिफाई करना है, अभी ये नहीं चाहिए मुझे।
आपको अगर एमसीक्यू में मार्क उठाना है, कोई भी स्टूडेंट एमसीक्यू में मार्क उठाना चाहता है तो व्हाट यू हैव लर्न, आपने इस चैप्टर से क्या सीखा। यहाँ पे बहुत सारा पॉइंट है, इसको लाइटली नहीं लेना है, पूरा पढ़ना है, ये वाला पूरा पढ़ना है, समझना है। यहाँ पे सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रखा गया है और ये पॉइंट से ही तो एमसीक्यू बनाता है, स्टेटमेंट बनाता है, है कि नहीं, जो प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। एक्सरसाइज की बात करूँ, यहाँ पे जितना भी एमसीक्यू दिया हुआ है उसको मैं ऑल सजेस्ट करूँगा क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन कई साल आए हैं। यही वाला क्वेश्चन देख लीजिए, अठारह में पूछा था, बीस में पूछा था, प्री फाइनल में पूछा है, ये दो नंबर का क्वेश्चन तो कई बार आया है। हम एमसीक्यू की बात नहीं करेंगे, हम बोर्ड क्वेश्चन पे चर्चा करेंगे। बोर्ड क्वेश्चन पे हम देखेंगे एक्सोथर्मिक और इंडोथर्मिक रिएक्शन में क्या डिफरेंस है। दस नंबर नौ नंबर दोनों इंपॉर्टेंट रहेगा। Why are decomposition reaction called opposite of composition reaction, ये क्यों कहा जाता है, ग्यारह नंबर इंपॉर्टेंट है। Write one equation each of decomposition reaction where energy is supplied in for a heat to light, ये इंपॉर्टेंट है। Difference between displacement and double displacement, ये कई बार एग्जाम में आया है, इंपॉर्टेंट रहेगा। आपको बिलीव नहीं होगा कि ये अकेला चैप्टर ऐसा है कि सात से आठ मार्क ये अकेले देगा। ये चैप्टर अकेले सात से आठ मार्क देना बहुत बड़ी मार्क होती है, एक एक चैप्टर अगर दे तो। तो एवरेज मान के चला जाता है तो एक चैप्टर हमें आठ से आठ मार्क करके भी दे रहा है तो दस चैप्टर में अस्सी मार्क हो जा रहा है, तो ऐसे करके रहता है, ठीक है। अभी आगे बात करता हूँ, डिफरेंस वाला हो गया, ये वाला सिक्सटीन नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, फोर्टीन नंबर नहीं चाहिए, पंद्रह नंबर इंपॉर्टेंट है, सत्रह नंबर नहीं चाहिए, अठारह नंबर इंपॉर्टेंट है, उन्नीस नंबर इंपॉर्टेंट है और बीस नंबर तो दोनों ही चाहिए, कोरेशन वाला और वो। अब आगे बढ़ते हैं एसिड एंड बेस में। एसिड एंड बेस में कई सारे क्वेश्चन बनते हैं। अब देखिएगा, ये सब नहीं चाहिए। एसिड बेस का पीएच स्केल को अच्छी तरह समझना है, ओके। ये जो जो भी आपके बुक के अंदर एक क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, ये क्वेश्चन है, अपने आप में क्वेश्चन है। How do acid to base react, react with metal, metal के साथ कैसे रिएक्ट करता है, व मेटल के साथ रिएक्ट करके वो क्या बनाता है, समझ में आ रहा है, कैसा गैस निकालता है, वो, वो वाला। यहाँ पे देखेंगे तो ये वाला भी इम्पोर्टेंट है। जब एसिड और मेटल ये दोनों रिएक्ट होगा तो क्या क्या बनेगा, हाइड्रोजन गैस और सॉल्ट यानी नमक बनता है। एसिड बेस के साथ रिएक्शन करके, एसिड मेटल के साथ रिएक्शन करके, इस तरह करके क्वेश्चन एग्जामिनर बनाते रहता है, ठीक है।
तो ये सब पढ़ना है। यहाँ पे बात करूँ ये वाला अपने आप में एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है ना लास्ट में, ये क्वेश्चन है, how do metal carbon and metal hydrocarbon react with acid. तो अपने आप में क्वेश्चन है, इसका सॉल्यूशन आप देखेंगे ये वाला, ये वाला देखिए, how do acid and base react with each other, ये वाला भी इम्पोर्टेंट है। और इसको अगर समझना है तो आप यहाँ पे जो एक्स्ट्रा एग्जाम्पल दिया हुआ है वो पढ़ने से समझ में आएगा। आप बोलिएगा कैसे सर, देखिए यहाँ पे बेस है, यहाँ पे एसिड है, दोनों को मिला के रिएक्ट किया तो यहाँ पे सॉल्ट बना और वाटर, हाँ नमक और पानी बनता है। तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा। Reaction with metallic oxide with acid, ये भी पढ़ना है। यहाँ पे देख सकते हैं कि ये वाला इंपॉर्टेंट है, मेटेलिक ऑक्साइड एसिड के साथ रिएक्ट करके ये भी सॉल्ट और वाटर निकालता है। अब एक्स्ट्रा क्वेश्चन की बात करूं तो why should curd and sour substance not be kept in the brass and copper wells. वो तो आपको बहुत बारीकी से मालूम होना चाहिए क्योंकि रिएक्शन होता है, केमिकल रिएक्शन के कारण खट्टा चीज़ दही वगैरह नहीं रखा जाता है। तो ये वाला एक तो करना है और ये वाला तीन नंबर छोड़ देना है। और ये वाला क्वेश्चन मार्क वाला आपको करना ही करना है, ठीक है। इस पर अब मैं बार बार नहीं बोलूँगा, मैं आपको रास्ता दिखा दे रहा हूँ, आप अपने रास्ता पे चलते रहे। दो नंबर इंपॉर्टेंट है, तीन नंबर क्वेश्चन आया हुआ था, चार नंबर भी इम्पोर्टेंट है, छः नंबर इम्पोर्टेंट है, पाँच नंबर नहीं चाहिए, एक नंबर नहीं चाहिए। पीएच स्केल को बहुत बारीकी से पढ़ना है। हम जानते हैं सेवन एक नेचुरल नंबर है, वहाँ पे रहना मतलब बैलेंस पे है। हम जिस तरह सेवन से डाउन पे चलेंगे वो एसिड होते जाएगा और सेवन से अप में जाइएगा तो बेस बनते जाता है। ये पीएच स्केल है। अब यहाँ पे एमसीक्यू बनाएगा एग्जामिनर, तो सलाइवा का पीएच कितना है, हाँ? ये सब आपको लिखना है। आफ्टर मील, खाने के पहले और खाने के बाद आपका जो सलाइवा है उसका पीएच मान कितना रहता है, लेमन जूस का पीएच मान कितना है, कोल्ड ड्रिंक का कितना है, कैरेट का कितना है, कॉफ़ी का कितना है, टोमेटो का कितना है, ये सबको आपको लिख कर याद करना है। ये आप सर्च करके याद कर लीजिए।
क्वेश्चन एक तो बनाएगा बोर्ड क्वेश्चन पे, how to importance of pH in our daily life, in our everyday life, इस तरह बनाएगा तो आप पीएच का इंपॉर्टेंट यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और एक क्वेश्चन बनाएगा, how to pH help in our digestive system, हमारा बॉडी का डाइजेस्टिव सिस्टम में पीएच का क्या हेल्प होता है, क्या रोल रहता है। ये क्वेश्चन यहाँ से एक बनाएगा, मनुष्यों की जो दांतें होती है, आपकी जो दांत है वो टूटना शुरू हो जाता है, क्षय होना मतलब, हाँ, तो वो जो टूटेगा, थोड़ी थोड़ी दांतें टूटता है तो कितना पीएच मान, मुंह के अंदर पीएच मान कितना होगा माउथ के अंदर, ताकि दांत टूटना प्रारंभ हो जाता है, दांत टूटना स्टार्ट हो जाता है। 5.5 से कम होने से आपकी दांतें हटना वहाँ से शुरू हो जाता है, ये इम्पोर्टेंट है। एनिमल के ऊपर भी पीएच का मान पढ़ना है, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। अब है यहाँ से ये चार्ट को इतना अच्छे से याद करना है, मोस्ट वीवीआई चार्ट में बोल सकता हूँ, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा था एग्जाम में कई बार। ऑरेंज में कैसा एसिड पाया जाता है? साइट्रिक एसिड ऑरेंज में पाया जाता है, लेमन में भी साइट्रिक एसिड पाया जाता है, ठीक है। टोमेटो में ऑक्सलिक एसिड, उसके बाद नेटलस्टिन, जब आपको मच्छर या मधुमक्खियाँ खा दे, काट देती है तो वो, वो क्या एसिड छोड़ता है कि आपको दर्द, आपको पेन शुरू हो जाता है। मधुमक्खियाँ देखे होंगे आप, आ, काले काला चींटी देखा होगा, वो जब काटती है तो उसमें मेथोनोइक एसिड वो छोड़ देती है हमारे शरीर में, जिसके कारण हमारा दर्द शुरू हो जाता है। ऑरेंज जो खट्टा पदार्थ है, लेमन जो नींबू, नींबू और ऑरेंज एक ही प्रजाति का होता है, दोनों में साइट्रिक एसिड पाई जाती है। विनेगर के अंदर एसिटिक एसिड पाई जाती है। जो दही होता है उस पर लैक्टिक एसिड होता है, याद रखिएगा, ये गलती ना करिएगा एग्जाम में, ये देगा। यानी जो कर्ड होता है, जो दही होती है, उसमें लैक्टिक एसिड पाई जाती है। विनेगर के अंदर एसिटिक एसिड पाई जाती है। टर्मरिक के अंदर टार्ट्रिक एसिड, ये सब आपको याद करना है। ये चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे बात करूँ, एक नंबर भी इम्पोर्टेंट है, दो नंबर भी इम्पोर्टेंट है, तीन नंबर भी इम्पोर्टेंट है, चार नंबर आप छोड़ सकते हैं क्योंकि चार नंबर ऊपर हमने पढ़ने बोल दिया था। अब सॉल्ट के बारे में पढ़ते हैं, थोड़ी सी नमक के बारे में। तो नमक में पीएच का क्या रोल होता है, थोड़ी सी आपको पढ़ना ज़रूरी था। महात्मा गांधी ने दांडी मार्च क्यों किया था, ये आप देखे होंगे, सोशल साइंस में पढ़े होंगे।
अब एक क्वेश्चन आता है, ब्लीचिंग पाउडर का सांकेतिक नाम क्या है? ब्लीचिंग पाउडर का C A O C L two के नाम से जाना जाता है। सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपको ब्लीचिंग पाउडर और C A O C L two ये याद करना है। ब्लीचिंग पाउडर का यूज़ कहाँ कहाँ होता है ये याद करना है, वेरी इंपॉर्टेंट। बेकिंग सोडा का सांकेतिक नाम क्या है, तो ये याद करना है, बेकिंग सोडा N A H C O three, क्योंकि एम सी क्यू में बनाएगा, बार बार बोल रहा हूँ, ऐसा भी बना सकता है ना एग्जामिनर, N A H C O two, सिर्फ नंबर बनेगा, नंबर चेंज करेगा, N A H C O two, N A C O three, N A C O four, N A C O five, N A C O six, ऐसे करके बना देगा। तो एम सी क्यू कहीं से भी बनाया जा सकता है, एम सी क्यू का कोई माँ बाप नहीं होता है। पहले यहाँ पे देखिए ब्लीचिंग पाउडर का यूज़ कई बार एग्जाम में आया है, क्वेश्चन आता है दो मार्क का, the write the two use of bleaching powder, यह आएगा। ये क्वेश्चन बनेगा बेकिंग सोडा का सांकेतिक नाम क्या है, जो बेकिंग सोडा है उसको केमिकल नेम होता है N A S C O two, तो केमिकल नेम याद रखना है और बेकिंग सोडा का यूज़ भी याद रखना है। तीन यूज़ दिया गया है, आप जरूर पढ़िएगा। अब बात आती है वॉशिंग सोडा का। देखिए तीन बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला मैंने बोला था ब्लीचिंग पाउडर का, तो ब्लीचिंग पाउडर C A O C L two, उसके बाद यूज़ वगैरह पढ़ना है। बेकिंग सोडा की बात करूँ N A C O three, उसके बाद यूज़ पढ़ना है। वॉशिंग सोडा की बात करूँ N A two C O three ten H two O, ये वॉशिंग सोडा है। आपको याद रखने का तरीका होगा एग्जाम में कि आप अगर कपड़े वॉश कर रहे हैं तो आप दस लीटर पानी को यूज़ किए हैं। कितने लीटर, बस ट्रिक है याद रखने का कि आप दस लीटर पानी यूज़ किए हैं। आप कपड़ा धोते समय दस लीटर यूज़ किए हैं तो आपको ये याद रहेगा कि वहाँ पे टेन तो आना चाहिए, ten H two O, so very important. अब वॉशिंग सोडा का यूज़ कहाँ पे होता है ये आपको पढ़ना है। प्लास्टर ऑफ पेरिस से ऊपर कई बार क्वेश्चन आया था, जे प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या होता है, एक जिप्सम को कितना डिग्री पे गर्म करने पर वो प्लास्टर ऑफ पेरिस बन जाता है, ये क्वेश्चन कई बार आया था। प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो केमिकल नेम है वो भी एग्जाम में आया हुआ था, ठीक है। तो तीन क्वेश्चन मैंने बोला प्लास्टर ऑफ पेरिस है। एक क्वेश्चन बोला कि जिप्सम को कितना हीट किया जाता है कि वो प्लास्टर ऑफ पेरिस में कन्वर्ट हो जाता है। आप प्लास्टर ऑफ पेरिस देखे होंगे कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज़ कहाँ होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपकी जो हड्डी होती है, जो बोन्स होता है, आप कहीं खेल रहे हैं, गिर जाते हैं, हड्डियाँ टूट जाती है, उस बोन्स, बोन को ज्वाइंट करने के लिए डॉक्टर ऊपर सादा रंग का पट्टी लगा देता है, सादा रंग का पट्टी लगा देता है, आप देखे होंगे आ, वो प्लास्टर ऑफ पेरिस। ये देख सकते हैं जब किसी का हड्डी हाथों की या पैरों की हड्डी टूट जाती है तो वहाँ पे इस तरह का पट्टी आपको बांध के दे दिया जाता है डॉक्टर के द्वारा। ये ही है प्लास्टर ऑफ पेरिस। ये क्या है? Plaster of Paris. Okay.
ये क्वेश्चन बना, gypsum at three seventy three K is lose water, ये आपको पढ़ लेना है। ओके, प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज़ कहाँ होता है मैंने बोल दिया। अब क्वेश्चन यहाँ पे आता है, what is the common name of, इस कॉमन नेम क्या है, C A two, C A O C L two. मैंने पहले ही बोला कि आपको ब्लीचिंग पाउडर का ये सांकेतिक नेम है। Name substance which treatment which, ये वाला ज़रूरी है। उसके बाद name the sodium component which use to, ये भी ज़रूरी है। चार नंबर भी, पाँच नंबर भी, यहाँ पे सब ज़रूरी है। अब हमने पहले ही बोला था कि आप लेसन पे क्या सीख रहे हैं, एमसीक्यू को लीड करना है तो ये ज़रूर पढ़ना पड़ेगा। व्हाट यू हैव लर्न, आपने क्या सीखा, ठीक है। तो ये बुक के अंदर है, एक बार ज़रूर रीड कर लेना है सबको। ओके, अब एक्सरसाइज पे आता हूँ। एक्सरसाइज पे ये क्वेश्चन देखिए 2018 में पूछा गया था, रेड लिटमस को नीला कर देना तो उसका कितना होता है, तो ये 10 होता है। ये देखिए एक्चुअल में जो एमसीक्यू बनेगा ना, यहाँ पे ऑल एमसीक्यू को पढ़ना है। एमसीक्यू आपके बुक से लगभग जो डायरेक्ट डायरेक्ट एक्सरसाइज का एमसीक्यू है, वहाँ से अगर मैं अगर मैं पैंतालीस मार्क का एमसीक्यू देगा, वहाँ से 20 क्वेश्चन तो सिर्फ बुक का अंदर वाला रहेगा, तो इम्पोर्टेंट रहेगा, ये वाला रहेगा, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन सात नंबर वाला कई बार एग्जाम में पूछा है, छः नंबर वाला नहीं चाहिए, ठीक है। आठ नंबर वाला बिहेवियर ऑफ सेंस ऑफ वाटर, ये भी इम्पोर्टेंट है, ऊपर मैंने दे ही दिया था। अब नौ नंबर, नौ नंबर में बहुत इम्पोर्टेंट है कि स्ट्रॉन्ग अल्केनिक कौन है ये वगैरह वगैरह, तो आपको पढ़ना है। दस नंबर नहीं चाहिए, छोड़ देना है। ग्यारह नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्यारह नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ना है। दस नंबर छोड़ना है। बारह नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पढ़ना है। प्लास्टर ऑफ पेरिस के बारे में बिल्कुल पढ़ना है आपको। चौदह नंबर बिल्कुल पढ़ना है, और पंद्रह नंबर वाला ये सब का आंसर ऊपर मैंने दे ही दिया था, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में बात करते हैं चैप्टर थ्री फोर फाइव तीन में डिस्कस करूंगा। वीडियो अच्छी लग रही है, समझ में आ रहा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं जो बोल रहा हूँ, मैं क्वेश्चन देखा हूँ, अब मैं पेपर है मेरे पास, पेपर देने का समय भी नहीं है, वो दे के भी फ़ायदा नहीं है क्योंकि आजकल बुक के अंदर से क्वेश्चन दे रहा है, इसलिए मैं पेपर प्रोवाइड नहीं कर रहा हूँ। तो आप लोग अगर चाहते हैं कि इस तरह के वीडियो आते रहे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अभी ही अभी कमेंट करना है कितने स्टूडेंट को इस वीडियो से फ़ायदा मिला, ओके, और कितने स्टूडेंट ये कन्फ्यूजन था कि मैं क्या पढ़ूँ नहीं पढ़ूँ, क्या पढ़ूँ नहीं पढ़ूँ, साइंस में कन्फ्यूजन था, मैंने कन्फ्यूजन को दूर किया, कितने का कन्फ्यूजन दूर हुआ है वो कमेंट करेगा। अभी बस दो ही चैप्टर दिया, अभी बहुत सारा चैप्टर देना बाकी है। आप बताइए कि किस किस चैप्टर ज़्यादा आपको प्रॉब्लम फेस करता है।